Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 1st of August 2024. तो गाइस आज है तारीख 1 अगस्त 2024 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है गोलन हाइट्स को, कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC पैटर्न के ऊपर बेस्ड है। डेली बेसिस पे हम यहाँ पर एक प्रैक्टिस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। रिसेंटली गोदावरी नदी चर्चाओं में थी, तो आपसे पूछा गया है गोदावरी नदी का जो बेसिन है वो कौन कौन से राज्यों तक फैला हुआ है। Option number A Maharashtra, Telangana, Andhra Pradesh, Chhattisgarh and Odisha. Option number B Gujarat, Rajasthan, Punjab, Haryana and Himachal Pradesh. या option number C Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Goa and Maharashtra. या option number D Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Jharkhand and Assam. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। आज के न्यूज़पेपर में बिल्कुल फ्रंट पेज पे आपने दोस्तों ये आर्टिकल देख ही लिया होगा। आइए आपको बताता हूँ यहाँ पे IAS पूजा खेदकर को लेकर जितने भी न्यूज़ अपडेट्स हैं वो करंट समय पर क्या बोल रहे हैं। ये जो नाम है पूजा खेदकर, आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा चर्चाओं में है, लगातार कुछ ना कुछ अपडेट्स यहाँ पे आ रहे हैं। इल्ज़ाम था कि फेक सर्टिफिकेट यूज़ करके यहाँ पर UPSC में सिलेक्शन लिया, IAS का पोस्ट मिला, डिसेबिलिटी के फेक सर्टिफिकेट्स बनाए, ओबीसी का फेक सर्टिफिकेट्स और भी वेरियस फेक सर्टिफिकेट्स का यूज़ करके यहाँ पे दोस्तों इस पोस्ट तक पहुँची थी ये। फिलहाल देर से पता चला UPSC ने एक कड़ा एक्शन लिया, जिसको लेकर आपने देखा होगा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर यहाँ पे बोला भी जा रहा था कि सैल्यूट है UPSC के इस एक्शन को। अभी नया अपडेट यह है दोस्तों, यहाँ पे पूजा खेदकर का जो ये कैंडिडेचर है वो यहाँ पे समाप्त कर दिया गया है। IAS का जो ये पद है वो भी छीन लिया गया है। और इतना ही नहीं, आने वाले भविष्य में जितने भी एग्जामिनेशंस होंगे वो भी ये जो पूजा खेदकर है वो नहीं दे पाएंगी, ऐसा यहाँ पर स्थिति कर दिया गया है UPSC की साइड से। देखिए आर्टिकल क्या बोलता है।
जैसा कि मैंने आपको बताया आज के Newspaper में पेज नंबर वन फ्रंट पेज पर ही आपको दोस्तों ये आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। जैसे मैंने बोला था UPSC ने पूजा का कैंडिडेचर कर दिया है समाप्त। साथ ही साथ में जो फ्यूचर एग्जामिनेशंस है वो भी यहाँ पर पूजा खेदकर नहीं दे पाएंगी, क्योंकि कई सारे जो रूल्स हैं उनका उल्लंघन किया गया है। बताया गया है फॉल्स सर्टिफिकेट का यूज़ किया गया इनके थ्रू, प्लस जो ओबीसी का फॉल्स सर्टिफिकेट है, प्लस पर्सन विद जो बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ है उसका फेक सर्टिफिकेट, ऐसे कई सारे यहाँ पर दोस्तों इल्ज़ाम लगे जो कि बाद में प्रूव भी हुए। उसके बेसिस पर ये हुआ आज के समय पर। इतना ही नहीं दोस्तों, जब सेलेक्ट होकर IAS पूजा, अब यहाँ पर ये आगे IAS लगाना बनता नहीं है वैसे, तो सिलेक्शन जब हुआ तो ट्रेनिंग वगैरह चल रही थी, तो ट्रेनिंग के दौरान पर ही क्या हुआ कि पूजा की डिमांड बहुत सारी थी। जैसे अभी ट्रेनिंग चल रही है, ट्रेनिंग के दौरान ही जो प्रिविलेजेस हैं जैसे सेपरेट हाउस की मांग करने लगी, हाउस, उसके अलावा सेपरेट ऑफिस, कार, स्टाफ, ये सभी चीज़ें अलग से चाहिए थी इन्हें। साथ ही साथ में जो बेकन वगैरह है वो भी लगाया था अपने कार पर, अपनी प्राइवेट कार पर, वो भी आपने फ़ोटोज़ वगैरह देखे होंगे अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने फ़ोटो दिखाया था। अब दोस्तों ये सब चीज़ें मिलती हैं वैसे, मतलब जो ये फैसिलिटीज़ की बात कर रहा हूँ मैं, जैसे separate office, house, car, staff, लेकिन एज अ ट्रेनिंग ऑफिसर को नहीं मिलती है। अभी उस समय पर ट्रेनिंग में थी और ट्रेनिंग के साथ ही यहाँ पर इन चीज़ों की मांग की। अब इनके पिताजी जो कि खुद यहाँ पर एक एक्स सिविल सर्वेंट ऑफिसर रह चुके हैं, उन्होंने भी अपना इन्फ्लुएंस पूरी तरह से यूज़ करने की कोशिश की कि ये सभी प्रिविलेजेस अपने डॉटर को वो दिलवा सकें। फिलहाल इस मामले से ही दोस्तों यहाँ पे फर्दर इन्वेस्टिगेशंस होती चली और धीरे धीरे पता चलता रहा कि भाई ये तो फेक सर्टिफिकेट यूज़ करके यहाँ तक पहुँची है। फिलहाल जो भी हुआ इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो भी मैंने अपलोड कर रखा है, जिसमें स्टार्टिंग से लेकर एंड तक हर एक चीज़ मैंने एक्सप्लेन की है। चाहो तो आप मेरे चैनल पर जाकर IAS Puja Khedkar केस लिख सकते हैं और आगे Deepak Yadav लिख देना, तो मेरा वीडियो आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको चेक कर सकते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पर जो भी अपडेट्स हैं वो मैंने आपके साथ में शेयर कर दिए हैं। Same article page number 12, page number 7 पर भी प्रेजेंट है, तो आप देख पा रहे हो कि लगातार कितनी चर्चाएँ हो रही हैं इस न्यूज़ को लेकर। फिलहाल के लिए आगे आते हैं। नाउ दोस्तों आते हैं पेज नंबर 14 पर। अब पेज नंबर 14 पर दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको देखने को मिल जाएंगी, एक तो यह है और दूसरी यहाँ पर ये वाली है। लेकिन पहले हम अपनी फर्स्ट वाली न्यूज़ को कवर करेंगे और इस वाले आर्टिकल को आप सभी लोग GS paper number 3 defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हैं। आपको पता है सिलेबस का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है एक्सरसाइजेस, जो भी यहाँ पर आपकी मिलिट्री एक्सरसाइज होती हैं, अभ्यास होता है, उसको लेकर क्वेश्चन आते हैं। इस साल भी आया था, 2008 में भी आया था, 2012 में भी आया था, तो लगातार ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे अभी जो आर्टिकल है ये इसलिए रेलेवेंट है क्योंकि दोस्तों इंडियन एयरफोर्स पूरी तरह से तैयार है अपनी सबसे बड़ी मल्टीलेटरल एक्सरसाइज को होस्ट करने के लिए, और ये जो सबसे बड़ा अभ्यास है वो शुरू होने वाला है इसी महीने अगस्त के महीने में। आज एक तारीख हो गई है। फिलहाल के लिए जो ये अभ्यास है इसका नाम है तरंग शक्ति, ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी मैं आपको तरंग शक्ति के बारे में और भी बेसिक फैक्ट्स बताऊंगा, यानी एग्जाम में कोई क्वेश्चन आएगा यहाँ से तो इतना ही आपने याद रखना है।
तो दोस्तों ये अभ्यास दो फेसेस में किया जाएगा, phase one and phase two, और अभी अगस्त और सितंबर दो महीने में इस अभ्यास को कंप्लीट करेंगे। बताया जा रहा है 18 देश यहाँ पे आ रहे हैं इस अभ्यास को कंडक्ट करने के लिए। उसके अलावा इसमें 150 एयरक्राफ्ट्स देख पाएंगे, फॉरेन प्लस जो इंडियन एयरफोर्स है, ये दोनों ही लोग यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। अभ्यास होगा कहाँ पे? तो तमिलनाडु के सुलूर में और दूसरा जोधपुर में, ये दो जगह पे दो फेसेस में अभ्यास होने वाला है। और ध्यान रखिए तरंग शक्ति भारत यहाँ पे होस्ट कर रहा है। प्लस वैसे तो हमने इन्विटेशन इक्यावन कंट्रीज़ को दिया, कितने देशों को? 51 देशों को। तो वैसे यहाँ पर 51 देश हैं, लेकिन 18 देश पार्टिसिपेट करेंगे, बाकी दोस्तों एज अ ऑब्जर्वर कंट्री हमको देखने को मिलेंगी। अभी मैं ऑब्जर्वर कंट्री का कॉन्सेप्ट भी आपके साथ में डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो जितने में इन्विटेशन दिया है उसमें से वैसे कम ही कंट्रीज़ प्रेजेंट होंगी, बताया जा रहा है दस कंट्रीज़ पार्टिसिपेट करेंगी अपने एसेट्स के साथ में, अट्ठारह एब्जा ऑब्जर्वर कंट्री होंगी एक और देश के साथ में जो ये सब मिलकर ज्वाइन करने वाले हैं, ठीक है। प्लस ये हमारे लिए अच्छा मौका होने वाला है क्योंकि इतने सारे देश अवेलेबल होंगे तो हम अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को इनके सामने शोकेस करें। जो हमने पिछले कुछ सालों में चीज़ों को डेवलप किया है डिफेंस इंडस्ट्री के मामले में, नो डाउट दोस्तों चीज़ें पहले से इंप्रूव हुई हैं, इंडिया आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ रहा है, तो उन चीज़ों को शोकेस किया जाएगा। उसके अलावा जैसा मैंने बोला इसमें दस कंट्रीज़ भी होंगी, ऑब्जर्वर कंट्रीज़ भी होंगी। अगर हम ऑब्जर्वर कंट्रीज़ को हटा देते हैं तो उसके अलावा Germany, France, Spain and UK, ये कंट्रीज़ दोस्तों फेस वन में हिस्सा लेने वाली हैं इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज में। और फेज़ टू के अंदर में Australia, Bangladesh, Greece, Singapore, UAE and US आपको नजर आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से फेज़ वन और फेज़ टू में इस अभ्यास को कंडक्ट किया जाने वाला है। सवाल यह है कब से शुरू होने वाला है यह अभ्यास? तो फेज़ वन की जो एक्सरसाइज है दोस्तों ये 6 अगस्त से शुरू होगी, 14 अगस्त तक चलेगी तमिलनाडु के अंदर में, जिसमें लगभग 32 फॉरेन एयरक्राफ्ट आने वाले हैं। बाहर से जो एयरक्राफ्ट हैं वो सब प्रेजेंट होंगे, तभी तो अभ्यास हो पाएगा, है ना। उसके अलावा जो फेज़ टू वाला अभ्यास है ये शुरू होगा सितंबर में, एक सितंबर से चौदह सितंबर तक चलने वाला है जोधपुर के अंदर में। और यहाँ पर भी लगभग सत्ताईस फाइटर एयरक्राफ्ट, दो रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्ट, दो airborne early warning aircraft, चार C one thirty special forces, aircraft from foreign countries, ये सभी चीज़ें यहाँ पे प्रेजेंट होंगी इस अभ्यास के दौरान। तो जब यह अभ्यास चलेगा तो और भी बहुत सारी जो खबरें हैं वो चर्चाओं में रहेंगी। और फिर क्योंकि हमारी इंडियन एयर फोर्स इसको होस्ट कर रही है, बाहर की एयर फोर्सेस भी प्रेजेंट होंगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो फेस वन वाला कॉन्सेप्ट होगा, इस फेस वन में हमारी इंडियन नेवी भी पार्टिसिपेट करेगी अपने मिग ट्वेंटी नाइन के कैरियर बॉर्न फाइटर के साथ में, ठीक है। तो ये हो गए हमारे इस आर्टिकल का पूरी तरह से एनालिसिस। लेकिन क्वेश्चन तो यही है ना, क्या आर्टिकल में से क्वेश्चन आएगा एग्जाम में? हाँ बन सकता है, लेकिन पढ़ना कैसे होगा दोस्तों? तरंग शक्ति के बारे में बेसिक फैक्ट्स पढ़ने के लिए प्रॉपर नोट्स कैसे बनाएं आर्टिकल के, आइए ये बताता हूँ। ये तो हमने न्यूज़ पढ़ लिया केवल, जो कि सब करते हैं, थोड़ा सबसे हटके करना पड़ेगा। वो काम क्या है ये देखिए सामने स्क्रीन पर। नोट्स बनाते चलो साथ ही साथ प्रॉपर तरीके से दोस्तों नोट्स बना के मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ।
लिखना चाहते हैं हर एक चीज़ को लिख सकते हैं, काफ़ी घंटे लगेंगे, लेकिन उन चीज़ों से बचना है, टाइम बचाना है। केवल वीडियो देख ऐसा करना है अपने कि वीडियो भी देख लिया जाए और नोट्स मेरे प्रिपेयर हो जाएं ऑटोमेटिकली। तो उसके लिए बताऊंगा मैं इस आर्टिकल को समाप्त करने के बाद कि क्या करना है। तो दोस्तों एक्सरसाइज तरंग शक्ति हमारी पहली मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज है, ध्यान रखिए। वर्ड है मल्टीनेशनल, यानी कि कई सारी कंट्रीज़ की जो यहाँ पर एयर फोर्सेस हैं वो इसमें हिस्सा लेती हैं। इसको होस्ट करती है हमारी इंडियन एयरफोर्स। इसके ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करेंगे, उद्देश्य क्या है, तो प्लान यही है कि जितने भी हमारे आ, कह सकते हैं फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं, है ना, उनकी इंडियन एयरफोर्स सॉरी उनकी इंडियन एयरफोर्स के साथ में जो इंटरेक्शन है उसको बढ़ाना, यानी उन देशों के साथ में अपने देश के डिफेंस रिलेशंस को इंप्रूव करना। इस एक्सरसाइज को दो फेसेस में कंडक्ट किया जाएगा, ये भी यहाँ पे लिख दिया गया है। पहला होगा सदर्न इंडिया में, ठीक है, साउथ इंडिया यानी कि तमिलनाडु के सुलूर में। दूसरा यहाँ पे होने वाला है जोधपुर में, ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं। अब क्वेश्चन यह है कि कौन कौन सी कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं, ये भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया गया है। Australia, France, Germany, Spain, UAE and UK and US, ये कुछ कंट्रीज हैं। और यहीं पर दोस्तों एक अहम रोल होने वाला है जर्मनी का। क्यों? जर्मनी पे स्पेशल फोकस इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जर्मनी दोस्तों अपना फाइटर जेट और साथ ही साथ में A four hundred M transport aircraft भी लेकर आने वाला है। तो A four hundred M transport aircraft हम अभी सोच रहे हैं परचेज करने की, इसके ऊपर कई सारा जो नज़र है वो रखा गया है। अभी बताऊंगा ये ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट क्या है। तो दोस्तों ये जो एक्सरसाइज है इसका मेन पर्पज़ आप समझ गए कि इन सभी फोर्सेस के बीच में पार्टिसिपेशन बढ़ाना, कॉपरेशन को इंप्रूव करना, डिफेंस रिलेशंस को इंप्रूव करना, ठीक है। अब क्वेश्चन यह है कि एयरबस A four hundred M aircraft भी आने वाला है। ये वो एयरक्राफ्ट है दोस्तों जिसकी अभी हम बात कर रहे थे। फोटो जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, एक ह्यूज सा एयरक्राफ्ट आपको ये नजर आएगा, है ना। अब इसके बारे में स्पेसिफिक डिटेल्स अगर हम देख लेते हैं तो क्या है कि जो ये एयरबस A four hundred M aircraft है, ये European built military transport aircraft है। केवल ट्रांसपोर्टेशन के पर्पज़ के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इस एयरक्राफ्ट को किसने बनाया है? एयरबस डिफेंस एंड स्पेस ने, जो कि खुद यूरोप का जो एरोस्पेस और डिफेंस फर्म है एयरबस, उसी का एक हिस्सा है, उसी का डिवीजन है, उसी के माध्यम से इसको क्रिएट किया गया, ठीक है। अब क्वेश्चन यह है कि इसमें कैपेबिलिटीज़ क्या है, क्योंकि देखने को मिल रहा होगा दोस्तों कितना ज़्यादा ह्यूज साइज़ है इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट का। तो बड़े बड़े लोड्स को यहाँ पर ये कैरी कर सकता है और इंपॉर्टेंट लोकेशंस पर लेकर जा सकता है थोड़े से समय में, ये इसकी खास बात है। तो ये हुआ हमारा आर्टिकल समाप्त और ये पीछे का बैकग्राउंड डेटा समाप्त। अगर ये बैकग्राउंड डेटा को आसानी से कवर करना है तो उसके लिए क्या करना है, तो उसके लिए एक रेलिवेंट चीज़ आपके लिए दोस्तों, अगर आप चाहें तो हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं आराम से। और इस पेड ग्रुप में आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने एक आर्टिकल पढ़ा, अभी पीछे बहुत सारा तरंग शक्ति के बारे में अलग से डेटा तैयार कर लिया, वो सभी डेटा दोस्तों आपको एक पीडीएफ में कंपाइल करके दे दिया जाता है। एक ऐसा पीडीएफ जो कि प्रिंटेबल फॉर्म में होता है, जिसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकलवा सकते हैं अगर अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से डिस्ट्रैक्शन चाहते हैं तो। अदरवाइज ऑनलाइन भी यहाँ पे पढ़ सकते हैं, सभी कुछ अवेलेबल है। बाकी दोस्तों इस ग्रुप में जो पीडीएफ है वो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में अवेलेबल है। और फिर उसके बाद यहाँ पे इस ग्रुप में सारा करंट अफेयर का कंटेंट आपका सिक्योर हो जाता है, क्योंकि UPSC के Current Affairs की तैयारी करना इतना आसान नहीं है। यहाँ पे बात हो रही है डेढ़ दो साल के करंट इशूज़ को कवर करना, तो अगर आप आज इस पर्टिकुलर ग्रुप को ज्वाइन करते हैं तो जो प्रीवियस Current Affairs है वो भी अवेलेबल हैं ग्रुप में, और जो चल रहे हैं वो भी होंगे और आगे वाले भी मिलते रहेंगे, ठीक है। और ग्रुप को ज्वाइन करने का फ़ी पेमेंट दोस्तों बहुत ही मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। और अगर ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। तो ये भी ऑप्शन आपके पास में अवेलेबल है। पहले डेमो वीडियो को अच्छे से चेक कर लीजिएगा कि मुझे कहाँ कहाँ पर किस तरीके से फ़ायदे हो रहे हैं। अपने आप को कंप्लीटली सेटिस्फाई करने के बाद में ये पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों यार मेक श्योर क्या करो, वीडियो पे लाइक का बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर दिया करो। पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट होता है जिसको आप लोग सभी लोग सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। अब दोस्तों उसके बगल में ही अगला आर्टिकल है जिसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। ये वाला जो टॉपिक है इसको हम page GS paper number three economy के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाएंगे, ठीक है। अब बात क्या हो रही है, देखिए तीन साल के अंदर जो पावर कट्स हैं इंडिया के अंदर में वो तेज़ी से बढ़े हैं और आने वाले समय पर भी पावर कट्स बढ़ने वाले हैं, ये एक रिपोर्ट ने बताया है। अच्छा, रिपोर्ट कौन सी है? रिपोर्ट आई है दोस्तों India energy and climate centre university of California की साइट से। तो उन्होंने यहाँ पर यह बताया कि इंडिया में पावर कट्स थोड़े से यहाँ पर बढ़े हैं पिछले कुछ सालों में, क्योंकि हमने एक क्राइसिस फेस किया है, पावर क्राइसिस, जहाँ पे बार बार लाइट जा रही है। उसके पीछे का रीज़न क्या है सब बताऊंगा, लेकिन पहले ये समझिए कि आने वाले समय पर भी ये प्रॉब्लम और बढ़ेगी, ये सिनेरियो और भयंकर होने वाला है कुछ सालों में, जब बहुत ज़्यादा लाइट जाया करेगी, पावर कट्स हुआ करेंगे। अच्छा, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि भारत के पास में जो टोटल इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिसि इलेक्ट्रिक कैपेसिटी है, हमारे पास में जितनी यहाँ पर ताकत है इलेक्ट्रिसिटी के मामले में, वो है 446 गीगावाट की, 446 गीगावाट की। लेकिन आपको पता है इन 446 गीगावाट में से सीधा सीधा 211 गीगावाट तो दोस्तों कोयले से आ रहा है। तो कहोगे इसमें दिक्कत क्या है? अरे 211 गीगावाट अगर कोयले से आ रहा है और अगर कोयला इंडस्ट्री ही दिक्कत फेस कर रहा है तो सिंपल सी बात है, पावर कट्स होंगे या नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। अच्छा, कोयला इंडस्ट्री क्या दिक्कत फेस कर रहा है अभी समझेंगे। लेकिन दोस्तों ये समझिए कि भारत की जैसे हमने देखा ये ना, ये पैरा आप लिख के रख सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे कभी कभी पॉइंट्स होते हैं जो रेलिवेंट होते हैं, आप उसको एज एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हैं, इंटरव्यू में आप एज अ फैक्ट के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, वो ज़्यादा चीज़ें अफेक्ट करती हैं आपके सिलेक्शन में, ठीक है। तो जैसे मैंने बोला कि भारत के पास में टोटल इलेक्ट्रिसिटी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी 446 गीगावाट है, है ना, जिसमें से 211 गीगावाट सीधा कोयले से आ रहा है, बाकी बचा 195 गीगावाट। एक सौ पंचानवे गीगावाट जो एनर्जी है दोस्तों वो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से मिल रही है, और बची कुछ यहाँ पर गैस और न्यूक्लियर एनर्जी से भारत की, पूरे भारत की एनर्जी की डिमांड्स पूरी की जाती हैं।
तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि देखिए, अगर हम इस पर्टिकुलर सेक्टर में सुधार नहीं करते तो प्रॉब्लम्स होंगी आने वाले समय पे। पावर कट्स और ज़्यादा बढ़ने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि बीच बीच में पावर की डिमांड बहुत ज़्यादा हुई है दोस्तों। इस रिपोर्ट में बोला भी गया है 30 मई, जो अभी मई का महीना निकला है, उसमें थर्टीएथ मई को हमारे देश में जो पीक पावर डिमांड है वो 250 गीगावाट टच हो गया था दोपहर 3 बजे के आसपास। इतनी यहाँ पर डिमांड थी और यहाँ पर बोला जा रहा है कि रात के समय पर 225 गीगावाट। फिलहाल के लिए दिन और रात को अगर हम कंपैरिजन करें तो लगातार इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन देश में हो रहा है, रात में भी बहुत ज़्यादा हो रहा है और स्पेशली ये सब चीज़ें हो रही हैं हीट वेव्स की वजह से, गर्मी पड़ने की वजह से। गर्मी भी यार भयंकर पड़ रही है आजकल, है ना। दिल्ली में अगर आप देख पाएंगे तो बहुत भयंकर गर्मी पड़ रही है, या दूसरे स्टेट्स में भी देखेंगे तो तो उसकी वजह से यहाँ पर अपने आप को ठंडा करने के लिए लोग एसी या दूसरे और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स का यूज़ कर रहे हैं और वो सब चलाने के लिए हमें चाहिए एनर्जी, और वो सब बिजली आ रही है यहाँ पर। ज़्यादातर बिजली, आधे से ज़्यादा बिजली यहाँ पर कोयले को जलाकर हमें मिल रही है, या आधे के आसपास हम ऐसा कह सकते हैं। तो इस रिपोर्ट ने ये सब सिनेरियो बताते हुए, एक चेतावनी देते हुए सोल्यूशन दिया है। सोल्यूशन यह है कि भाई सोलर प्लांट्स पे काम करिए। कहोगे सोलर प्लांट्स पर अगर हम काम कर लेंगे तो ठीक है, सोलर पैनल लगा देंगे या उन चीज़ों को प्रमोट अगर हम करेंगे तो जब धूप रहेगी तब तो एनर्जी बन जाएगी। रात का क्या करें, रात में डिमांड ज़्यादा हो रही है, उसका क्या किया जाए। तो यहाँ पे बोला गया भैया सोलर प्लांट के साथ साथ बड़ी बड़ी बैटरीज को सेट करना ज़रूरी है, इसको हमें डिप्लॉय करना ज़रूरी है और ये आसान है। आप सोलर प्लांट्स और बैटरीज को ज़्यादा तेज़ी से लगा सकते हैं as compare to the hydro power plants या फिर कोयले वाले प्लांट्स के कंपैरिजन में, क्योंकि बैटरीज होंगी तो आपकी जो भी एनर्जी बनेगी, जो आपने यूज़ कर लिया ठीक है, बाकी बैटरी में स्टोर हो जाएगी। तो रात के समय पर यहाँ पर उन बैटरीज का एनर्जी का यूज़ किया जा सकता है। कुछ ऐसे यहाँ पर रिकमेंडेशन इस रिपोर्ट के। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर न्यूज़ आर्टिकल क्या बोलता है, क्या पर्टिकुलर सिनेरियो है करंट समय पर हमारे पावर कट्स को लेकर, वो मैंने आपको समझाया। लेकिन अभी थोड़े और फैक्ट्स जानने बाकी हैं दोस्तों, वो क्या है, आइए अब यहाँ पर इस आर्टिकल से प्रॉपर तरीके से नोट्स कैसे बनाते हैं, चलिए वो समझिए। स्क्रीन पर देखो सामने, समझते हैं कैसे हम पावर क्राइसिस से डील कर रहे हैं। देखिए कोयले की सप्लाई लगातार कम हो रही है और कोयले का इंपॉर्टेंट कितना है मैं आपको बता चुका हूँ, क्योंकि भारत में ज़्यादातर जो बिजली है वो थर्मल पावर प्लांट से ही जनरेट हो रही है। थर्मल पावर प्लांट्स में कोयले को जलाकर ही बिजली का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। अब ये जो शॉर्टेजेस होती हैं, कई बार कोयले की बहुत कमी हो जाती है, शॉर्टेज हो जाता है, ये हर साल देखने को मिलता है। लेकिन उसके बावजूद भी दोस्तों यहाँ पे बहुत कोशिशें की गई, गवर्नमेंट के कई सारे तरीके लेकर आए गए, लेकिन अभी तक हम इस प्रॉब्लम से लड़ नहीं पाए। ये प्रॉब्लम और गंभीर होती चली गई। और अब एक सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि हमारे देश में जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं जहाँ पर कोयला जलाकर बिजली का उत्पादन हो रहा है, उन थर्मल पावर प्लांट्स में कोयले का स्टॉक कम है पहले के कंपैरिजन में, और वो स्टॉक कम पे कम होता चले जा रहा है।
ठीक है, ये भी एक दिक्कत है क्योंकि इंडिया की टोटल इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी, ये मैंने वो न्यूज़पेपर के नोट्स यहाँ पर लगा दिए हैं तो इसको आप देख पाएंगे। बाकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे हमने देखा कोयले का डिमांड बहुत है और कोयले का यूज़ बहुत है, तो आखिरकार कोयले की जो डिपेंडेंसी है इंडिया में स्पेशली इलेक्ट्रिसिटी को लेकर, वो किस लेवल पर है ये समझिए। तो कुछ फैक्चुअल डेटा ये बोलता है कि सितंबर 2021 तक दोस्तों जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं हमारे, जहाँ पे हम कोयले को जलाकर पावर जनरेट करते हैं, इन्हीं थर्मल पावर प्लांट से भारत की जितनी भी दोस्तों पावर जनरेशन कैपेसिटी है 60% दोस्तों यहीं से जनरेट होती है, 60%। तो कोल बेस्ड पावर जनरेशन अभी भी बहुत ज़्यादा है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि इन कोल पावर प्लांट्स को चलाने के लिए जो कोयले की ज़रूरत है उसकी 20% ज़रूरत हम केवल इंपोर्ट्स से कर रहे हैं। हम केवल बाहर विदेशों से कोयला मंगाते हैं, उससे यहाँ पर दोस्तों कोयला जलाकर तब बिजली प्रोड्यूस की जा रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि भारत में जो कोयला है वो ज़्यादा हाई क्वालिटी का नहीं मिल पाता। बाहर से हम हाई क्वालिटी का, हाई ग्रेड का मंगाते हैं जिसमें कम कोयला जलाकर ज़्यादा एनर्जी मिलती है। भारत वाला जो कोयला है उसमें क्वालिटी कम है, इसका मतलब ज़्यादा कोयला जलाओगे उसके बाद कम एनर्जी मिलेगी। कम एनर्जी तो मिलेगी लेकिन साथ ही साथ प्रदूषण बहुत भयंकर हो रहा है, कई सारी प्रॉब्लम्स हैं। फिर इतनी दिक्कत नहीं दोस्तों, उसके साथ साथ हमारे थर्मल पावर प्लांट्स में कोई अपडेशन अपग्रेडेशन समय के साथ में किया ही नहीं गया और वो हमारे पावर प्लांट्स दोस्तों इनएफिशिएंट होते चले गए। जितनी उनकी कैपेसिटी है उससे कम ही पावर को जनरेट कर रहे हैं। तो ये भी दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम है। तो समय के अनुसार अपडेट होना ज़रूरी है, बट वो हम नहीं कर पाए हैं, ये भी एक चैलेंज है। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार पावर क्राइसिस के और कौन-कौन से पॉसिबल कॉजेज और कौन-कौन से कारण हो सकते हैं, ये जानिए। पहला है रिवाइवल ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। जैसे मैंने आपको बताया गर्मी पड़ रही है, हीट वेव्स हैं, है ना। उसके अलावा कोविड नाइन्टीन के बाद हमने लगातार अपने इंडस्ट्रीज़ वगैरह को तेज़ी से ग्रो करने की कोशिश की है, तो इससे एनर्जी की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है और हमारा कंजम्पशन बढ़ा है। और कंजम्पशन इतना भयंकर बढ़ा है दोस्तों कि जो ग्रोथ हो रही थी हमारी 5% से, वो ग्रोथ बढ़कर 6.5% के आसपास पहुंच गई। तो ग्रोथ लगातार इंक्रीज हो रही है। अब डिमांड बढ़ रही है, सिंपल सी बात है, इकोनॉमी में आपने पढ़ा ही है भैया, किसी चीज़ की डिमांड बढ़ रही है लेकिन उसका प्रोडक्शन प्रॉपर नहीं हो पा रहा है तो उसका शॉर्टेज होगा, क्राइसिस होगा। वही सिनेरियो यहाँ पर है कि डिमांड तो बढ़ गई हमने देखा, लेकिन जो हमारे थर्मल पावर प्लांट्स है वो इनएफिशिएंट हैं, वो उस लेवल पर पावर जनरेट ही नहीं कर पा रहे हैं, वो उस लेवल पर यहाँ पर कोयला नहीं जला पा रहे हैं। तो उनमें ये इनेबिलिटी है कि भाई वो इस जो ये डिफरेंस है इसको मैच कर सकें। और दिक्कत ये भी है दोस्तों कि हमारे इन पावर प्लांट्स के साइट्स पर, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कोयले के स्टॉक ऑलरेडी अवेलेबल करके रखते हैं, तो वो जो कोयले का स्टॉक है वो खाली पड़ा है ज़्यादातर पावर प्लांट्स के अंदर में, या जो ज़रूरत है उसका 25% भरा हुआ है या 10% के आसपास है, तो स्टॉक्स इनके पास में बहुत कम है। ये भी एक बड़ी दिक्कत है। फिर क्वेश्चन यह है कि भाई स्टॉक क्यों दिक्कत है? सबसे बड़ी बात यहाँ पर जब भाई देश की इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड है, आपने कोयला वहाँ पे कम रखा है, क्या आप कम मंगा रहे हो उस समय पर? कारण क्या है, क्यों नहीं पावर जनरेट कर रहे? कोयला है हमारे पास में, उसको जलाओ, इस्तेमाल करो। दिक्कत यह है दोस्तों कि जहां पर पावर जनरेशन हो रहा है उन पावर प्लांट्स के पास में प्रॉपर पैसा नहीं जा रहा है।
कैश फ्लो की एक बड़ी दिक्कत है इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा, देखो आपके घर में जो बिजली है वो कौन दे, कौन दे रहा है? डिस्कॉम्स देते हैं, जो ये डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है। लेकिन ये डिस्कॉम कहाँ से खरीदते हैं बिजली? ये डिस्कॉम तो खुद भी तो खरीदते हैं ना, जो पावर जनरेशन प्लांट्स हैं, जो हमारे थर्मल पावर प्लांट्स हैं, वहाँ से बिजली बनती है, वहाँ से डिस्कॉम कंपनियाँ खरीदती हैं, फिर डिस्कॉम आपको यहाँ पे अपने घर पे प्रोवाइड करवाता है, आपके घर पे बिजली बेचता है। तो प्रॉब्लम यह है कि जो ये डिस्कॉम कंपनियाँ हैं दोस्तों, ये खुद घाटे में चल रही हैं, ये अपना कॉस्ट रिकवर नहीं कर पा रही हैं। तो दिक्कत यहाँ पर यह हो रही है कि जब कॉस्ट रिकवर नहीं कर पा रही हैं तो ये पेमेंट नहीं दे पा रही हैं किनको? इन पावर जनरेशन प्लांट्स को। तो पावर जनरेशन प्लांट्स केवल बिजली का उत्पादन कर रहे हैं, पेमेंट इनके पास आ नहीं रहा है, तो कहाँ से कोयला खरीदें वो? ये भी तो दिक्कत है ना। और रिसेंटली हमने देखा यूक्रेन वॉर की वजह से जो हम कोयला मंगा रहे थे उसके प्राइस ही बढ़ गए। तो एक तो पहली प्रॉब्लम फाइनेंशियल इशू है, दूसरी तरफ प्राइसेस बढ़ गए, तो ये एक दिक्कत है। उसमें यहाँ पर जो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं इनका बहुत बड़ा घाटा हो रहा है। हमने लगातार कई सारे रिफॉर्म्स करें, उसके बावजूद भी दोस्तों 2019-20 में जितनी भी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है 21% घाटे पे चल रही हैं। तो ये एक दिक्कत है, क्योंकि यहाँ पे कंज्यूमर्स की साइड से पैसा जाएगा डिस्कॉम कंपनीज के पास में, जो कि कई सारे कंज्यूमर्स का पैसा ड्यू है, तो ये कंपनी रिकवर नहीं कर पा रही है सही से पैसा। अब रिकवर नहीं कर पा रही है तो भैया जो पावर जनरेशन प्लांट्स है उनको अच्छा खासा पैसा पे करने के लिए होता ही नहीं है, पेमेंट लगातार डिलेज हो रही है। अब वो कैसे पेमेंट करेंगे, कोल इंडिया से कोयला कैसे परचेस करेंगे, ये भी एक दिक्कत है। तो ये कई सारे रीजंस है दोस्तों जिसकी वजह से जो पावर कट्स है वो हमको देखने को मिल जा रहे हैं। तो यहीं पर आपसे कई तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उन सभी क्वेश्चन का जवाब आप आराम से बैठकर दे सकेंगे और बेहतरीन तरीके से सामने वाले को भी समझा सकेंगे। क्लियर हो गया? तो इस तरीके से हमने आर्टिकल को इसको भी स्मूथली कवर किया। अगले आर्टिकल पर आएँ, लेकिन उससे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो, जिन भी लोगों को फ़ायदा हो रहा है इन वीडियोज़ से और उनका टाइम वगैरह बच रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाले आइकन में ऑल वाले ऑप्शन पर प्रेस कर देना, ताकि जितने भी यहाँ पर मैं चीज़ें अपडेट कर रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन डाल रहा हूँ, वीडियोस डाल रहा हूँ, उन सभी का अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। ठीक है, चलिए ना दोस्तों अगेन पेज नंबर 12 पर फिर से हमारे पास में दो रेलिवेंट आर्टिकल हैं, आसपास में जुड़े हुए हैं, समझेंगे। तो UPSC के चेयरपर्सन जो थे मनोज सोनी साहब, इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था अपना 5 साल से पहले पहले ही मैंने आपको बताया था। अभी फ़िलहाल नई चेयरपर्सन आ चुकी हैं तो उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। लेकिन पहले ये भी एक टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी कुछ दिनों पहले कवर हुआ है, क्योंकि न्यूज़ में यही होता है यार, जो खबरें आ रही हैं उसमें अपडेशन अपडेशन होता रहता है, चर्चाओं में आते रहते हैं। लेकिन ये हमने कवर तो किया है, लेकिन इसको आज और बढ़िया तरीके से रिफाइन करके कवर करेंगे, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, जिस तरीके से बन सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन भी दूंगा, चाहो तो आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। वैसे आज दो मेन्स के क्वेश्चन है, एडिटोरियल पर भी अच्छा एडिटोरियल है, वहाँ पर भी आपको मिलेगा।
आर्टिकल क्या है ये समझ लेते हैं। जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी वाले सेक्शन से दोस्तों आप इसको लिंक कर पाएंगे। तो क्वेश्चन यह है कि Supreme Court to decide if states can make retrospective taxes on mines. देखिए हुआ ये रिसेंटली कि सुप्रीम कोर्ट के पास में एक मामला गया और उस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की। मामला ये था क्या स्टेट गवर्नमेंट जो हमारी राज्य सरकारें हैं वो अपने माइंस के ऊपर में टैक्सेस को चार्ज कर सकती हैं, क्योंकि कई सारे जो राज्य हैं, कई सारी स्टेट्स हैं, झारखंड है, उड़ीसा है, बिहार है, यहाँ पर बहुत सारा मिनरल प्रेजेंट है, तो उस खनिज पदार्थ को निकालने के लिए माइनिंग की जाती है। अब खनन करते हुए दोस्तों यहाँ पर तो उस पर टैक्स वगैरह जनरेट कर दिया जाता है, टैक्स लगाया जाता है। तो अभी तक ये जो टैक्स है वो सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती थी, सेंट्रल गवर्नमेंट। तो वही पर्टिकुलर केस सुप्रीम कोर्ट के पास में गया। सुप्रीम कोर्ट से बोला कि भाई ये सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स क्यों लगा रही है, लॉज और रूल्स के हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो ये टैक्स हमें लगाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने मैटर देखा और मैटर देखते हुए बोला कि हाँ सही कह रहे हो, ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास नहीं है, ये पावर है यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट के पास में टैक्स लगाने की, क्योंकि उनके जगह पे उनके राज्य में ये माइंस प्रेजेंट है तो उस पर टैक्स वो चार्ज कर सकते हैं, वो पैसा उनके पास जाना चाहिए ताकि उनके पास में रेवेन्यू आए, क्योंकि हर जगह पर स्टेट का रेवेन्यू कम हो रहा है। तो ये पावर उनके पास अगर होगी, रेवेन्यू आएगा तो उससे स्टेट का डेवलपमेंट हो सकेगा, वहाँ की सरकार डेवलपमेंट कर सकेगी। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने बोला। तो एक सवाल ये उठने लगा, फिर से मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। क्वेश्चन ये था कि जो अब स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर आ गई है इन माइंस के ऊपर टैक्स लगाने की, तो क्या यहाँ पर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का भी पावर होगा या नहीं? अब क्वेश्चन दोस्तों ये है कि सर ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स क्या होता है? रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का मतलब होता है पिछला भी टैक्स लगा देना। कहने का मतलब है जैसे मान लो 25 जुलाई को यह जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का कि भाई ये पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास है, तो एक तरफ तो बोला जा रहा था कि अब 25 जुलाई के बाद से ही, 25 जुलाई के बाद से ही जो हमारी राज्य सरकार है वो टैक्स लगाना शुरू करेगी माइंस के ऊपर। लेकिन कुछ का कहना है क्या है, यह है कि 25 जुलाई से पहले का टैक्स कहाँ गया फिर? ये पावर अगर हमारी थी रूल्स के हिसाब से तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने टैक्स कमाया। तो बेसिकली यहाँ पर 25 जुलाई से पहले का जो ये टैक्स है, पहले के जितने भी सालों का टैक्स है वो कौन देगा हमें? जो पहले वाला टैक्स होता है ना उसको बोलता है रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स। तो ये केस सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है। अब सुप्रीम कोर्ट इसमें डिसाइड करेगा और कई सारे स्टेटमेंट देगा। जब भी अपडेट आएगा मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा। वही बोला गया है कि सुप्रीम कोर्ट के पास में अभी डिसीजन देना बाकी है। फिलहाल के लिए यहाँ पर यह भी बोला जा रहा है कि देखिए दिक्कत हो सकती है अगर हम रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स भी लगाते हैं उन माइनिंग कंपनीज के ऊपर में जो कंपनियां खनन करेंगी, तो उससे यहाँ पर वो कंपनी बैंकरप्ट हो जाएंगी। कितना टैक्स, करोड़ों रुपए का टैक्स आ जाएगा, कैसे पे करेंगी, वो दिक्कत है। तो करंट समय पर यानी 25 जुलाई का जजमेंट है, अगर यहीं से टैक्स लगना शुरू होगा तो उस चीज़ को वो हैंडल कर भी पाएंगी, ये बात यहाँ पर बोला गया है। इसी वर्डिक्ट में यह भी नोट किया गया था कि भाई जब हम लोग बात कर रहे हैं स्टेट्स की, मिनरल रिच स्टेट्स की, तो उसमें छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, ओडिशा है, इन राज्यों में भरपूर मात्रा में मिनरल प्रेजेंट है।
जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर हेल्प करता है। तो कोर्ट ने यही बोला था कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो हमारी राज्य सरकार है, वो इन पर टैक्स लगा सकती हैं। तो अभी तक स्टेट गवर्नमेंट को केवल रॉयल्टी मिलती थी, टैक्स नहीं मिलता था। तो स्टेट गवर्नमेंट को रॉयल्टी, देखिए रॉयल्टी अलग होती है, टैक्स अलग होता है, यही बात सुप्रीम कोर्ट ने 25 जुलाई को बोला था इस वाले कानून का यूज़ करके। तो ये कानून क्या है, प्लस ये मुद्दा क्या है, प्लस माइनिंग इंडस्ट्री क्या है, चलिए एक एक करके तोड़ तोड़ के हर एक पोर्शन को बहुत डिटेल से कवर करते हैं, क्योंकि दोस्तों ये टॉपिक सुपर इंपॉर्टेंट हो चुका है फॉर योर एग्जामिनेशन। चाहो तो इस पर जो भी आप इंपॉर्टेंट का मार्क वगैरह लगाते हैं लगा लीजिएगा। अब पढ़ना क्या क्या है, कैसे नोट्स बनाना है वो समझाता हूँ। तो ये जो पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट है वो तो हम समझ चुक समझ चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली एक बड़ा मुद्दे को एड्रेस किया, एक ऐसा मुद्दा जो टैक्सेशन को लेकर था कि मिनरल के ऊपर में टैक्स की पावर किसके पास में जाएगी। तो वो टैक्स की पावर दोस्तों यहाँ पर स्टेट्स को दी गई है और ये पावर अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट के पास थी। और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पावर कैसे आई थी, 1989 में एक और केस हुआ था, उस वर्डिक्ट के दौरान कोर्ट ने ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी थी, बट इसी में सुधार किया गया। नौ जज की बेंच बैठी, इन्होंने क्लैरिफाई किया कि जो ये अथॉरिटी है पार्लियामेंट और स्टेट्स के पास में, वो यहाँ पर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में कोई पावर है तो वो ऐसे इस तरीके से टैक्सेशन नहीं लगा सकते, ये पावर हमारी स्टेट गवर्नमेंट के पास में है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग बात करते हैं फेडरलिज्म की, फिस्कल फेडरलिज्म की, तो दोनों के पास पावर्स बांटी गई हैं। ऐसा नहीं है कि सारी पावर्स सेंट्रल गवर्नमेंट लेगा। अब सेंट्रल गवर्नमेंट लेगा तो फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट कहाँ रह जाएगा। फेडरलिज्म जहाँ पे हम बात करते हैं दोनों के पास पावर है, दोनों मिलकर काम करेंगे, लेकिन यहाँ पे सब पावर्स अगर केंद्र सरकार लेगी तो ये कॉन्स्टिट्यूशन के इस पर्टिकुलर रूल का वायलेशन होगा। समझ गए। अब सवाल यह है, चलो इतिहास जानते हैं कि आखिरकार इन सब मामलों की शुरुआत कैसे होती है, सुप्रीम कोर्ट ने उस समय पर क्या सुना था। ये बात है दोस्तों 1989 की। चलिए पहुंच चुके हैं 1990 के समय पर। सात जज की बेंच बैठी और उन्होंने यहाँ पर एक केस को रूल किया और रूल करते हुए यहाँ पर यह बोला कि केंद्र सरकार के पास में प्राइमरी अथॉरिटी है कि वो माइनिंग रेगुलेशन कर सकते हैं, और ये पावर केंद्र सरकार को कहाँ से दी गई है, वही mines and mineral development regulation act 1957 के तहत। ठीक है, और साथ ही साथ में जो यूनियन लिस्ट है इसके एंट्री 54 के तहत। ये सब हुआ 1989 में। तो सारी पावर दे दी गई केंद्र सरकार को, आप टैक्स चार्ज कीजिए, आप पैसा इकट्ठा कीजिए। और स्टेट्स को क्या मिला फिर, स्टेट्स को मिला कि भाई आप अपनी रॉयल्टी ले सकते हैं। रॉयल्टी क्या होती है अभी आगे मैं आपको बताऊंगा। टैक्स और रॉयल्टी में फ़र्क होता है, ध्यान रखिए। टैक्स में आप पैसा ले रहे हैं लेकिन उसके बदले में टैक्स पेयर को कुछ नहीं मिल रहा है, रॉयल्टीज़ में उसके बदले में उसको कुछ ना कुछ मिल रहा होता है, कुछ प्रिविलेजेस मिल रहे होते हैं। ठीक है, तो स्टेट्स को बोला कि आप रॉयल्टी इंपोज कीजिए, आपके पास में टैक्स लगाने की ताकत नहीं है। तो ये मुद्दा हुआ 1989 में। लेकिन दोस्तों अब होता क्या है, साल 2004 में फिर से ये मुद्दा उठ कर आया और पांच जज की बेंच फिर से बैठती है। उन्होंने सजेशन दिया कि भाई जो 1989 का जजमेंट था इसमें कुछ एरर हुआ है, और ये बोलते हुए 2004 में इन पांच जजों ने बोला कि जो रॉयल्टीज़ है वो टैक्स नहीं होते।
और इस चक्कर में दोस्तों यहाँ पर ये मुद्दा आज तक चल रहा है और आज 25 जुलाई को जाकर, यानी पिछले महीने 25 जुलाई को इस मुद्दे को सुप्रीम कोर्ट ने देखकर ये पावर वापस से स्टेट गवर्नमेंट को दे दी। ठीक है, क्योंकि 1989 का जो वर्डिक्ट है इसको ओवरटर्न कर दिया गया दोस्तों, बदल दिया गया। अब क्वेश्चन यह है कि आखिर बताइए स्टेट और सेंट्रल अथॉरिटी की लड़ाई है क्या? कोई भी चार्ज करे क्या दिक्कत है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि कोर्ट ने यहाँ पर यह बोला है कि जो ये पावर होती है टैक्सेस को लगाने की, स्पेशली मिनरल के ऊपर में, स्टेट मिनरल राइट्स के ऊपर में, ये सोलली यानी केवल और केवल राज्य सरकारों के पास रहेगी ये पावर। पार्लियामेंट केवल यहाँ पे कुछ नियम वगैरह बना सकता है और पार्लियामेंट केवल ये ध्यान में रख सकता है कि कोई दिक्कत ना हो हमारे देश के मिनरल डेवलपमेंट में। टैक्स लगाने की ताकत नहीं है उनके पास में, वो टैक्स लगाने की ताकत स्टेट के पास में है उनके मिनरल राइट्स के ऊपर। तो इस रूलिंग ने क्लैरिफाई किया कि parliament does not possess the power of tax mineral rights under the entry 50 of the list 2 of the constitution, यानी वही जो हमारी लिस्ट है उसके एंट्री नंबर 50 जो है जिसके तहत पावर मिल रही थी, अब आपके पास में पावर नहीं है, ये पावर है स्टेट गवर्नमेंट के पास में। ठीक है, ये बात क्लियर हो गया। तो पार्लियामेंट क्या कर सकता है? थोड़े बहुत रोक टोक कर सकता है, है ना, कि हमारे स्टेट गवर्नमेंट को बता सकता है कैसे टैक्सेस वगैरह चार्ज किए जाएंगे, बट वो खुद डायरेक्टली टैक्स इंपोज नहीं कर सकता। ये लड़ाई थी। अब क्वेश्चन ये है कि स्टेट गवर्नमेंट को अभी तक रॉयल्टी मिल रही थी, अब टैक्स की पावर मिल गई, तो सर ये रॉयल्टी और टैक्स के बीच में फ़र्क क्या होता है? दोस्तों साल 2021 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने खुद यहाँ पे बोला और इसके बीच में डिफरेंस बताया। इन्होंने ये बोला कि जो ये रॉयल्टी है, रॉयल्टी बेसिकली एक अग्रीमेंट से मिलती है। दो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पॉलिटिकल नहीं, मान लो दो पार्टीज़ हैं, एक कंपनी है, इधर स्टेट गवर्नमेंट है, दोनों यहाँ पर अब स्टेट गवर्नमेंट कह रही है इस पार्टी को कि चलो आप खनन कर सकते हैं, निकालिए सामान, खनन करिए उसमें, है ना। तो इसमें क्या होगा, जो वो पार्टी है वो थोड़ा बहुत कंपनसेशन दे देगी अपने राइट्स के लिए, तो जो ये सरकार है उसको थोड़ा बहुत छूट देगी, थोड़े और फ़ायदे प्रोवाइड करवा देगी, अपने प्रिविलेजेस प्रोवाइड करवा देगी। तो इसमें क्या हुआ कि जो ये पर्टिकुलर पर्सन है जिसने रॉयल्टी पे की है, उसके बदले में उसको कुछ ना कुछ फ़ायदा मिला है, है ना। तो एक बढ़िया रिलेशनशिप हो जाता है, बेनिफिट मिल रहा है, ऐसा होता है। लेकिन दोस्तों टैक्स में ऐसा नहीं होता। अब टैक्स में क्या होता है दोस्तों, टैक्स तो सीधा एक स्टैचुरी पावर के अंडर में आता है। यहाँ पे जो टैक्स पेयर है, जो अपनी कमाई कर रहा है और उसके ने सीधा यहाँ पर टैक्स भरा है, उसके बदले में कोई उसको स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिल रहे हैं। अब जो टैक्स का पैसा गया है वो सबके डेवलपमेंट के लिए, सबके विकास के लिए इस्तेमाल होगा, जबकि रॉयल्टी दोस्तों केवल उसी को कुछ फ़ायदे दिया जाएगा, उसके बदले में वो कंपनसेशन दे देगा। ये था मैटर। तो रॉयल्टी में एक अग्रीमेंट हो रहा था, टैक्स में कोई ऐसा अग्रीमेंट नहीं होता है। टैक्स मैंडेटरी है, टैक्स ज़रूरी है, और ये यहाँ पर कह सकते हैं एक कॉमन बर्डन है जो सभी सिटीजन्स को झेलना पड़ता है।
क्लियर हो गया? तो टैक्स पब्लिक पर्पस के लिए लगाया गया है, ना ही कोई स्पेशल बेनिफिट देने के लिए, जबकि रॉयल्टी स्पेशल बेनिफिट के लिए यहाँ पर दिया जाता है। ये समझ गए? तो रॉयल्टी एक पावर थी स्टेट्स के पास में, वो हटा के यहाँ पर टैक्स की पावर दी गई। और ये सब कुछ हो रहा है दोस्तों एक पर्टिकुलर कानून के तहत, क्योंकि देश में जो खनन वाला पूरा इंडस्ट्री है, माइनिंग सेक्टर जिसको बोलते हैं, उसके लिए हमारे पास में नियम है, उन्नीस सौ सत्तावन का नियम है, mines and mineral development and regulation act इसका पूरा नाम है। तो दोस्तों एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लॉ, एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नियम है भारत के अंदर में, जो हमारे माइनिंग सेक्टर को गवर्न करने का काम करता है। ये जो पर्टिकुलर एक्ट है, वैसे तो 1957 में आया था, लेकिन तब से दोस्तों 2023 तक लगातार बहुत सारे अमेंडमेंट्स करे गए, इसमें चेंजेस करे गए, ताकि यहाँ पे जो हमारा मिनरल सेक्टर है उसमें जो संबंधित चुनौतियाँ हैं उनको एड्रेस किया जा सके, समय से निपटाया जा सके। और पता है सबसे मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो क्या है इस एक्ट का? हमारी जो माइनिंग इंडस्ट्री है इसको डेवलप करना, इसको ग्रो करना, हम ज़्यादा से ज़्यादा खनिज पदार्थ निकाल सकें और अपनी इकॉनमी को डेवलप करने पे फोकस रख सकें। इस वजह से इसमें कई अमेंडमेंट हुए। जैसे मैंने बोला ना, उन्नीस सौ सत्तावन का कानून तो है, लेकिन इसमें 2015 में कुछ चेंजेस करे गए, फिर 2015 में इनका ऑक्शनिंग मेथड चेंज किया गया, फिर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन बनाया गया, एक बॉडी बनाई गई जो कि यहाँ पर जो लोग माइनिंग से अफेक्ट हो रहे हैं उनके बेनिफिट्स के लिए काम करेगी। फिर इसी अमेंडमेंट के तहत नेशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट बनाया गया ताकि मिनरल एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ को बढ़ाया जा सके। फिर कोई अगर इलीगल माइनिंग हो रही है तो उसके लिए पेनल्टी चार्ज करने का कॉन्सेप्ट लेकर आया गया। ये हुआ सब 2015 में, लेकिन बात यहीं नहीं थमी। 2015 के बाद 2016 और 2020 फिर से इसमें कुछ बदलाव होते चले गए, और होते होते दोस्तों फिर 2021 आ गया। 2021 में फिर से अमेंडमेंट्स करे गए और 2021 में जो अब की बार बदलाव हुआ, इसमें कैप्टिव और मर्चेंट माइंस जो हैं, क्या हुआ करता था कि 1957 वाला जो ये लॉ है, इसमें जो हमारे खदान है, माइंस हैं, उनमें दो प्रकार की माइंस बांटी हुई थी, एक है कैप्टिव माइन और एक होगी मर्चेंट माइन, ऐसा बोला गया था। 2021 के अमेंडमेंट ने इनके बीच का डिफरेंस खत्म कर दिया। इन्होंने बोला कोई डिफरेंस नहीं, एक ही माइन रहेगी। अच्छा, ये कैप्टिव माइन और मर्चेंट माइन वैसे होती क्या है? देखिए, जो कैप्टिव माइंस होती है वो कोई कंपनी मान लो ऑपरेट कर रही है, कंपनी के पास में वो खदान आ गई है, वो यहाँ पे वो क्या कर रहेगा, अब उसमें से मिनरल्स को निकालेगा, बेचेगा, लेकिन उन मिनरल्स को कंपनी पहले अपने इस्तेमाल के लिए यूज़ करेगी, उसके बाद बचेगा कुछ तो वो ओपन मार्केट में बेचेगी। ये तो होती हैं कैप्टिव माइन। लेकिन मर्चेंट माइन क्या होती हैं, ये ऑपरेट की जाती हैं केवल और केवल जो खनिज पदार्थ है उसको प्रोड्यूस किया जा सके और साथ ही साथ में मार्केट में बेचा जा सके। तो फिलहाल इन्होंने बोला कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं रहेगा दोनों में, अब दोनों यहाँ पर एक ही माइन आपको नजर आएंगे। समझ गए, ये बात क्लियर हो गई। 2021 में यह अमेंडमेंट हुआ। फिर 2023 के अंदर दोस्तों एक और बड़ा बदलाव हुआ, यानी पिछले साल भी इस माइंस मिनरल एक्ट के अंदर में चेंज हुआ है। और जब चेंज हुआ तो इसका हमने नाम भी चेंज कर दिया, ऑब्वियस सी बात है, mines and mineral development regulation amendment act 2023। वैसे तो ये उन्नीस सौ सत्तावन का कानून है, लेकिन जब हमने इसमें अमेंडमेंट किया 2023 में, बड़ा अमेंडमेंट हुआ, तो हमने यहाँ पर इसको ऑब्वियस सी बात है अमेंडमेंट एक्ट करके जानेंगे इसे।
अब इसका मेन एम क्या है? इसका 2023 में जो बदलाव किया गया उसका मेन एम ये था कि जो हमारे देश में क्रिटिकल मिनरल्स हैं, जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण मिनरल्स हैं, जो देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करते हैं, उसको एक्सप्लोर करना, देश की सिक्योरिटी को लेकर काम करना। क्रिटिकल मिनरल्स कई बार आपको बता चुका हूँ मैं होते क्या हैं, परसों पढ़ा भी था, शायद आपने देखा होगा। तो होता यह है कि 2023 के अमेंडमेंट से यहाँ पर एक्सप्लोरेशन लाइसेंस का कॉन्सेप्ट आ गया, जहाँ पे ये बोला गया कि भाई अगर बाहर की कोई कंपनी आती है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर यहाँ पर आना चाहता है तो वो भी आ सकता है, उनको यहाँ पे हम लाइसेंस प्रोवाइड करवाएंगे, जिससे यहाँ पर क्या होगा, हमारे क्रिटिकल मिनरल्स को ज़्यादा एक्सप्लोर किया जा सकेगा। तो लाइसेंस वाला कॉन्सेप्ट आ गया। प्लस यहाँ पे फोकस किया गया कि जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं अलग अलग देशों से, है ना, बहुत सारा मिनरल्स को, उन सब चीज़ों की डिपेंडेंसी ख़त्म की जा सके, हम अपने देश में ही जो प्राइवेट सेक्टर है उसको इन्वॉल्व करें और ज़्यादा से ज़्यादा खन खनन करें और खनन करके जो क्रिटिकल मिनरल हैं, लिथियम और ये जैसी चीज़ें हैं, इनको ज़्यादा से ज़्यादा निकाल सकें। ये हमारा मेन टारगेट था। और ध्यान रखिए 2023 का जो अमेंडमेंट हुआ इसमें कुछ मिनरल्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस पे रखा गया, और वो कुछ मिनरल्स कौन कौन से हैं, वो है lithium, graphite, cobalt, titanium and rare earth elements. ये सभी चीज़ें हमें बहुत ज़रूरी है फ्यूचर टेक्नोलॉजीज़ के हिसाब से, क्योंकि भारत ने आपको पता है एक वादा कर रखा है दो हज़ार सत्तर के बाद में हम एनर्जी ट्रांजिशंस के अंदर में क्या करेंगे, कोई पोल्यूशन पैदा नहीं करेंगे, नेट जीरो एमिशन अचीव कर लेंगे। तो ये सब चीज़ें हो पाएंगी जब हम ये मिनरल्स को ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस कर सकते हैं, इसकी भरपूर मात्रा में एक स्टॉक हमारे पास में होगी तभी के कर पाएंगे। अब क्वेश्चन यह है कि बहुत कुछ डिस्कस करना था यार इस आर्टिकल में, बहुत कुछ था, लेकिन अभी भी दोस्तों यहाँ पे माइनिंग सेक्टर को लेकर जो स्थिति है, जो सिनेरियो है भारत में, ज़रा ये जान लो, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे भारत का स्टील सेक्टर आप देख पाओगे बहुत बड़ी ग्रोथ हुई है। इंडिया आज के समय पर पूरे दुनिया में सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है स्टील का। जो कच्चा स्टील का प्रोडक्शन है भारत में दोस्तों, वो 2023-24 में 144.04 मिलियन टन्स के आसपास हुआ। और जो पूरा तैयार स्टील प्रोडक्शन होता है, फिनिश स्टील प्रोडक्शन, इसका प्रोडक्शन लगभग 138.83 मिलियन टन्स के आसपास हुआ। और जो फिनिश स्टील का कंजम्पशन है, ये हमने प्रोडक्शन किया है, कंजम्पशन भी हम अच्छा खासा कर लेते हैं, तो हमने इतना तो कंजम्पशन खुद से कर लिया। तो प्रोड्यूसर के मामले में दूसरे सबसे नंबर वन पर आते हैं, <laughs> दूसरे नंबर पर आते हैं हम स्टील के प्रोडक्शन के मामले में। उसके बाद दोस्तों केवल स्टील की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है कोल रिजर्व्स की। तो भारत के पास में कोयले के भंडार हैं बहुत सारे, लगभग 344.0 बिलियन टन्स के आसपास कोयला हमारे पास में प्रेजेंट है और सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पूरे वर्ल्ड में कोयले के। फिर कोल सेक्टर के अंदर में जो प्रोडक्शन है दोस्तों, जून 2024 में अगर आप देख पाओगे वो 84.63 मिलियन टन्स का पहुंचा, यानी 14% की ग्रोथ नजर आई पिछले साल के कंपैरिजन में। केवल यही कहानी नहीं रुकती है, फिर बात आती है मैंगनीज़ की। तो मैंगनीज और इंडिया लिमिटेड, इन्होंने अपना सबसे हाईएस्ट प्रोडक्शन को अचीव किया। लगभग साल 2023-24 में 17.56 लाख टन्स के आसपास मैंगनीज और दोस्तों हमने प्रोड्यूस किया है। 35% की ग्रोथ नजर आई है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में।
फिर हमारी देश की जो एफडीआई पॉलिसीज़ हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लेकर जितनी भी नीतियां हैं, उन्होंने 100% एफडीआई खोल दी है। बाहर से यहाँ पर स्टील और माइनिंग सेक्टर में कोई विदेश निवेशक करना चाहता है तो आराम से वो कर सकता है, ठीक है। उसके अलावा मिनरल प्रोडक्शन इंडेक्स के अंदर में दोस्तों ग्रोथ हमारी हुई है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, ये हमने देखा। तो टोटल वैल्यू जो मिनरल प्रोडक्शन में है वो देखने को मिल रहा है। भारत की जो सबसे ज़्यादा माइनिंग इंडस्ट्रीज़ आपको नज़र आएंगी, सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो वो कौन कौन से स्टेट्स में है? Madhya Pradesh, then Gujarat, then Karnataka, then Orissa, then Chhattisgarh, then Andhra Pradesh, फिर राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, झारखंड एंड तेलंगाना। तो ये जो 11 राज्यों के मैंने नाम लिया है दोस्तों, ये 11 राज्य इकलौते ऐसे 11 राज्य हैं जो हमारे देश का जो जितना भी माइन है, जितना भी यहाँ पर दोस्तों खदान है, उसका 93% के आसपास ये होल्ड करके रखते हैं। समझ गए, यह है ताकत यहाँ पर इन स्टेट्स की। बाकी अगर हम देखते हैं तो आज का एक मेंस का क्वेश्चन भी है, चाहो तो आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। वैसे तो मैं आपको पूरा सिनेरियो ही बता चुका हूँ कि आखिरकार क्या लड़ाई चल रही है सेंटर वर्सेस स्टेट की, ये लॉ क्या है, इसको लेकर इतिहास क्या बोलता है। अगर आप मेंस क्वेश्चन देखेंगे तो क्वेश्चन ये बोलता है examine the division of power, जो पावर बटी हुई है सेंटर और स्टेट के बीच में, स्पेशली मिनरल राइट्स को लेकर और रॉयल्टीज़ को लेकर, वो आपने एग्जामिन करनी है। और ये पावर्स वो वाली बतानी है जिसको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के थ्रू क्लैरिफाई किया गया। तो 250 शब्दों में आप आंसर लिख सकते हैं। एक बार हिंदी में रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट भी अच्छे से पढ़कर एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के फैसले में स्पष्ट किए गए अनुसार खनिज अधिकारों और रॉयल्टी के संबंध में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन की जांच करें या इस पर चर्चा करें। 250 शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहां पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहां पर जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, वहाँ पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। अपने आंसर को सबमिट करने के साथ साथ दोस्तों एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हैं। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हैं कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा ग्रुप काम करता है। अभी एक और मेंस का क्वेश्चन दूंगा एडिटोरियल पर, तो थोड़ा सा वेट करना, आपको और मज़ा आने वाला है आगे वीडियो में। बाकी दोस्तों आएंगे पेज नंबर 15 के ऊपर, जो हमारा इकॉनमी का पेज है। और इस इकॉनमी के पेज पर एक लौता आर्टिकल है और ऐसे आर्टिकल अक्सर हमारे हर एक महीने में पब्लिश होते रहते हैं। जैसे जैसे अभी हमने देखा जून का महीना ख़त्म हो चुका है, जुलाई का महीना ख़त्म हो चुका है, हम अगस्त के महीने में हैं। तो अगस्त के महीने में जैसे आए दोस्तों दोस्तों एक महीने पहले का डेटा, यानी जून के महीने में हमारे देश में जो कोर सेक्टर यानी आठ मेन इंडस्ट्रीज़ जो हैं, आठ मेन कोर सेक्टर जिनकी देश की इकॉनमी में सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन होती है, उनकी ग्रोथ कैसी हुई है। तो जून के पर्टिकुलरली ध्यान रखना, जून के महीने में जो हमारी आठों इंडस्ट्री की ग्रोथ है वो स्लो डाउन हो चुकी है चार परसेंट से, ये बोला गया, जिसमें कुछ इंडस्ट्री ग्रो की बट कुछ इंडस्ट्री ने प्रॉपर तरीके से जो डाउनफॉल है वो फेस किया है। तो भारत के जो आठ कोर सेक्टर्स हैं इनमें पिछले बीस महीनों में सबसे बड़ी गिरावट हमने देखी जून के महीने में। मई के महीने में भी अब गिरावट हुई थी, फिर जून जून के महीने में भी गिरावट हुई। हालांकि जो सीमेंट वाला सेक्टर है इसमें थोड़ा सा रिकवरी हुआ है, स्टील वाले सेक्टर में रिकवरी हुआ है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों अगर आप कुछ और इंडस्ट्रीज़ को देखोगे जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, तो electricity generation already slip down हो चुका है। पिछले चार महीनों में इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन सबसे ज़्यादा कम हुआ है सेवन पॉइंट सेवन परसेंट से। तो कुछ इन आठ इंडस्ट्रीज़ में से ग्रो की हैं, कुछ इंडस्ट्रीज़ के अंदर पे बहुत बड़ा डाउनफॉल भी देखने को मिला है। फिलहाल के लिए ओवरऑल अगर जून का महीने का डेटा देखें तो हमारी इन आठों इंडस्ट्री में एक बड़ी जो ग्रोथ है वो स्लो देखने को मिली है। ऐसा नहीं है ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही हो, ठीक है। तो ये तो दोस्तों यहाँ पे हर महीने डेटा आता रहता है, चेंज होता रहता है। जुलाई में क्या होगा, हो सकता है ग्रोथ ऊपर नीचे हो जाए, अगस्त का महीना, ऐसे हर महीने डिटेल्स आती रहती हैं। क्वेश्चन ये है कि आपने पढ़ना क्या होगा एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये आठ मेन कोर इंडस्ट्रीज़ हैं कौन कौन सी। दूसरी बात, इन आठ कोर इंडस्ट्रीज़ का जो ये डेटा एक्सप्लेन किया गया है वो एक इंडेक्स के माध्यम से किया गया है जिसका नाम है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। तो ये इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन होता क्या है ये जानना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से UPSC क्वेश्चन पूछ चुका है। आइए बताता हूँ कि आपने पढ़ना क्या है इस आर्टिकल से। तो हम बात कर रहे थे अपने कोर सेक्टर्स के बारे में, है ना। तो इंडिया के टोटल आठ कोर सेक्टर्स आपको देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। अब वो आठ कोर सेक्टर कौन कौन से हैं? एक तो कोयला sector, then crude oil, natural gas, refinery production, fertiliser, steel, cement and electricity. अभी हमने बात करें ना, सीमेंट में ग्रोथ देखने को मिली, स्टील में ग्रोथ देखने को मिली, बट इलेक्ट्रिसिटी वाले सेक्टर में डाउनफॉल भी नजर आया है। ये हमारी आठ मेन इंडस्ट्रीज़ हैं जिस पे हमारी देश की इकॉनमी काफ़ी ज़्यादा निर्भर है, ठीक है। अब दोस्तों इन आठ कोर इंडस्ट्रीज़ में ग्रोथ किस प्रकार से हुई है उसको लेकर हम एक इंडेक्स रेडी करते हैं जिसको बोलते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। तो ये जो आईआईपी होता है, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, ये एक प्रकार का इंडिकेटर है इन आठों इंडस्ट्रीज़ में ग्रोथ कैसी हुई है, कम हुई है या बड़ी हुई है, उसका एक डेटा प्रोवाइड करवाता है, ठीक है, कि जैसे जैसे यहाँ पे प्रोडक्शन में चेंजेस हो रहा है उसका डेटा इस आईआईपी में मिल जाएगा। क्वेश्चन यह है कि आईआईपी को तैयार कौन करता है? तो ये दोस्तों हर महीने तैयार होता है, तो मंथली बेसिस पे इसको कंपाइल और पब्लिश करने का काम सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन का है। ये पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन ये काम करता है, लेकिन ये जो खुद ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों ये एक मिनिस्ट्री के अंडर में आता है जिसका नाम है ministry of statistics and programme implementation. तो आपसे क्वेश्चन बने कि ये जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है इसको तैयार करने वाला ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है, तो वो है सीएसओ। लेकिन पूछा जाए मंत्रालय कौन सा है तो वह है ministry of statistics and programme implementation. ध्यान रखिए यहीं पे कंफ्यूजन हो जाएगा, हम गलत क्वेश्चन कर ही आते हैं फिर।
समझ गए? तो ये आठ इंडस्ट्रीज़ के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। क्वेश्चन ये है कि ठीक है, हम इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन तैयार करते हैं, आईआईपी तैयार करते हैं, लेकिन इस आईआईपी का इंपॉर्टेंस क्या है? अब दोस्तों आईआईपी के थ्रू हमें पता चलता है कि इंडस्ट्रीज़ कैसे ग्रो कर रही हैं। तो हमारी जो सरकारी एजेंसियां हैं, स्पेशली हमारा वित्त मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, और भी कई सारे इंपॉर्टेंट बॉडीज़ हैं, वो अपनी हर महीने कुछ ना कुछ पॉलिसीज़ बनाती हैं इकॉनमी को लेकर। तो अपनी पॉलिसीज़ वगैरह अच्छे से बना पाएंगे देश की ग्रोथ को देखकर। तो ये जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है बहुत ज़रूरी होता है। इवन कई बार हम यहाँ पे जो अपने देश की जो टोटल जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जो ओवरऑल इकॉनमी है, इसको कैलकुलेट करने में भी दोस्तों आईआईपी का यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, तो यह है आईआईपी का इंपॉर्टेंस। यहाँ से क्वेश्चन बनेगा अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन बना तो। चलिए आगे आते हैं ना दोस्तों, आएंगे पेज नंबर नाइन के ऊपर। आज के न्यूज़पेपर में एडिटोरियल डिस्कशन में केवल इकलौता एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ पर ये वाला है। इसको डॉक्टर मधु शशिधर और साथ ही साथ में डॉक्टर साई प्रवीण हरंत साहब ने लिखा है। ये अमेरिकन बोर्ड सर्टिफाइड हैं। ठीक है, तो हुआ यहाँ पर यह है, इन दोनों ने मिलकर लंग कैंसर को लेकर ये आर्टिकल लिखा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों आज एक अगस्त है, तो क्या हो गया, तो एक अगस्त को दोस्तों यहाँ पे हम हर साल वर्ल्ड लंग कैंसर डे को ऑब्जर्व करते हैं। लंग कैंसर भारत में कितनी बड़ी दिक्कत है वो इन्होंने समझाया है, इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है वो यहाँ पे समझाया है। तो अच्छे से सुनिएगा क्योंकि लास्ट में मेंस का क्वेश्चन मैं आपको यहीं पर देने वाला हूँ। वैसे इस टॉपिक को जीएस पेपर नंबर टू हेल्थ के साथ में भी आप लिंक कर सकते हैं। तो चलिए राइटर क्या बोलते हैं समझते हैं। इनका कहना यह है, देखिए जो लंग कैंसर है एक most formidable public health challenge है हमारे आज के समय का। यानी हम इसको नॉर्मल मान सकते हैं मान सकते हैं, लेकिन फेफड़ों का कैंसर सबसे बड़ा चुनौती करंट समय पर है। लंग कैंसर को सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था नाइनटीन हंड्रेड्स के समय पर, ठीक है, और फिर बाद में धीरे धीरे करके इस बीमारी का पता लगाने के लिए नई नई टेक्नोलॉजीज़ डेवलप हुई, बड़े बड़े एडवांसेस हुए। उसके अलावा जैसे कि इमेजिंग टेक्नोलॉजीज़ आई, उसके बाद मॉलिकुलर डायग्नोस्टिक्स वाली चीज़ें आई। तो धीरे धीरे करके हमने क्या करा, अपने डायग्नोसिस प्रोसेस को बढ़ाया, क्योंकि किसी भी बीमारी को अगर सही तरीके से ठीक करना है तो उसके शुरुआती तौर पर उसका पता लगना ज़रूरी है। अगर आप शुरुआत में उस बीमारी का पता नहीं लगा पाए, थोड़ा और समय हो गया, तो वह बीमारी बॉडी को ज़्यादा जकड़ लेगी। इसलिए बोलते हैं कि तुरंत इलाज हो जाए तो बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर यही है कि हमने कुछ टेक्नोलॉजीज़ को डेवलप किया जिससे थोड़ा जल्दी जल्दी हमें पता चला कि हाँ इस व्यक्ति को लंग कैंसर है, तो शुरुआती तौर पर ट्रीटमेंट दे दिया तो ठीक हो गए। लेकिन यहीं पर दिक्कत है कि हमारे पास में इस टेक्नोलॉजी में कमी है, जहाँ पे हम तुरंत पता नहीं लगा पा रहे हैं करंट समय पर। और इस वजह से यह आर्टिकल लिखा गया क्योंकि एक अगस्त को हम world lung cancer day observe करते हैं और इससे यहाँ पे पता चलेगा हमें कि लंग कैंसर के मामले में कौन सा सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है और क्या-क्या चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी इन दोनों ने मिलकर बोला है कि वो है डिटेक्शन। अगर आप सही समय पर तुरंत पकड़ पाते हैं कि हाँ इस व्यक्ति को लंग कैंसर है तो उसका ट्रीटमेंट आप शुरुआती तौर पर अगर दे देंगे तो वो ठीक हो जाएगा, नहीं तो फिर बहुत दिक्कत होगी। दिक्कत क्यों होगी? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ये साइलेंटली ग्रो होने वाला एक कैंसर है पूरे वर्ल्ड में और स्पेशली भारत में इसके कई केसेस हैं।
बोला जा रहा है lung cancer most diagnosed cancer है, सबसे ज़्यादा इसी का केस मिलता है पूरे दुनिया में। और जो हमारा Indian Council of Medical Research है उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे तो लंग कैंसर के इंसिडेंट साल ब साल बढ़ रहे हैं। और भारत में जो कैंसर से डेथ हो रही है उसमें दस परसेंट डेथ दोस्तों लंग कैंसर की वजह से हो रही है। इंडिया दुनिया में चौथे नंबर पर आता है जहां पर एब्सोल्यूट नंबर यानी कि केवल और केवल लंग कैंसर के जो केसेस है दोस्तों वो 81,000 के आसपास देखने को मिलते हैं। और बताया यहाँ पर यह भी जा रहा है 75,000 डेथ हुई थी 2022 में। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम वाकई में बड़ी है इस डेटा के हिसाब से। तो ये एक्सपेक्टेशन है कि बीमारी को अगर सही तरीके से टैकल नहीं किया गया तो 2025 तक ये दुगना हो जाएगा मामला, दुगनी मौतें हो रही होंगी। तो करंट समय पर जो लंग कैंसर है ये सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली बीमारी है इंडियंस में, स्टेज थ्री और स्टेज फोर में। लेकिन ये स्टेज थ्री स्टेज फोर तक जब तक पता चलता है लंग कैंसर है, ये वो समय आ चुका है जब आप इसको ठीक नहीं कर सकते, उस व्यक्ति की मृत्यु निश्चित है। इस वजह से तो बोला जा रहा है कि शुरुआती तौर में ही स्टेज वन में पता लगाना ज़रूरी है। लेकिन आधे से ज़्यादा पेशेंट्स में दोस्तों ये पता ही नहीं लगा पाते हम, इसलिए वो स्टेज थ्री और स्टेज फोर में चले जाते हैं। क्यों? रीज़न यही है क्योंकि हमारे पास में प्रॉपर स्क्रीनिंग या प्रॉपर टेस्टिंग नहीं है, हमारे पास में सही तरह का सिस्टम नहीं है जिससे हम पता नहीं कर पाते। तो ये स्क्रीनिंग टेस्टिंग के ऊपर काम करना ज़रूरी है, क्योंकि दूसरी तरफ अगर आप देख पाएंगे तो भारत के पास में कई सारे फ्रेमवर्क्स हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं अलग अलग प्रकार के कैंसर्स को लेकर, उनके स्क्रीनिंग प्रोग्राम्स को लेकर। लेकिन लंग कैंसर को कैसे स्क्रीन किया जाएगा, इसके बारे में कैसे डायग्नोसिस किया जाएगा, ये अभी तक यहाँ पर मुद्दा छुआ तक नहीं गया है हमारी गवर्नमेंट की साइड से, तो इस पर काम करने की ज़रूरत है। फिर उसके बाद में राइटर बोलते हैं कि बढ़ते हुए लंग कैंसर के जो केसेस हैं दोस्तों, ये कैसे हो रहे होंगे? कहोगे फेफड़ों में कैंसर तो यार केवल सिगरेट पीने की वजह से होगा, स्मोकिंग करने से। लेकिन दोस्तों केवल स्मोकिंग इसके पीछे का कारण नहीं है। स्मोकिंग के साथ साथ एयर पॉल्यूशन को हम नहीं छोड़ सकते, वायु प्रदूषण भी एक रीज़न है। बताया जा रहा है कि नंबर ऑफ लंग कैंसर की जो डेथ है वो एयर पॉल्यूशन की वजह से भी हो रही है। और अगर हम 2007 से अभी तक देखें तो 30 परसेंट के आसपास इसमें बढ़ोतरी हुई है। जहाँ पे जो हार्मफुल सब्सटेंस है हमारे हवाओं में, जैसे कि पर्टिकुलेट मैटर होता है, P M ten, P M two point five, छोटे छोटे कंकड़ के टुकड़े जो आपसे बा, आपके बाल से भी छोटे हैं, आप दिखाई नहीं पड़ते आपको। ऐसे ही कई सारे टॉक्सिक मेटल्स हैं, गैसेस में आपके सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये सभी चीज़ें जो हैं दोस्तों अगर आपके बॉडी में जा रही हैं तो सीधा आपके लंग हेल्थ को अफेक्ट करेंगी और सीधा उससे लंग कैंसर हो जाएगा कुछ समय बाद। तो एयर पोल्यूशन को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। फिर बात आती है यहाँ पर स्मोकिंग की, तो स्मोकिंग तो कारण है ही, स्मोकिंग तो प्राइमरी कारण है। सबसे ज़्यादा तो लंग कैंसर हो रहे हैं वो सिगरेट पीने की वजह से, बीड़ी, सिगार, इन सब चीज़ों की वजह से हो रहा है। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम यह है कि ये तो नॉर्मल सी बात है, हमें पता है कि हाँ इसकी वजह से हो रहा है। दूसरी बात यह भी है कि आपको पता है कि जो नॉन स्मोकर्स, जो शराब वगैरह नहीं, सॉरी सिगरेट वगैरह नहीं पीते हैं, उनको कैसे हो रहा है ये? दोस्तों उसके पीछे का रीज़न है second hand smoke. Second hand smoke का नाम आपने सुना होगा। कई बार इंसान सिगरेट पी रहा है, आप बगल में खड़े हैं तो उसका धुआं इतना ज़्यादा आ रहा है वो आपके अंदर भी जा रहा है, तो उसको बोलते हैं सेकेंड हैंड स्मोक। भले ही आप स्मोकिंग नहीं करते, साथ में खड़े हैं।
तो वो सेकेंड हैंड स्मोक कहलाएगा। प्लस कई बार लोगों के काम ही ऐसे होते हैं, काम मतलब कि उनका ऑक्यूपेशन, उनका वो उसी जगह मतलब कैसी जगह पे काम कर रहे हैं, गंदगी बहुत ज़्यादा है वहाँ पे। मान लो कोई खदान में काम कर रहा है तो वहाँ पे एस्बेस्टॉस जैसी चीज़ अगर वो बॉडी में पहुँचेगी तो उससे लंग कैंसर हो सकता है, है ना। तो ये भी प्रॉब्लम है। या कोई व्यक्ति ऑलरेडी किसी लंग डिजीज़ से गुजर रहा है तो उसको लंग कैंसर हो सकता है। तो ओवरऑल बताया गया कि 40% लंग कैंसर के पेशेंट्स नॉर्थ इंडिया में नॉन स्मोकर्स, आप इमेजिन कीजिए 40% के आसपास ऐसे लोग हैं जिनमें लंग कैंसर है तो सही, जहाँ पे जिसको हम बोलते हैं कि भाई वो केवल सिगरेट पीने की वजह से होगा, लेकिन यहाँ पे तो वो नॉन स्मोकर्स हैं। तो ये प्रॉब्लम है, इसको यहाँ पर टैकल करना हमारे लिए ज़रूरी है। और टैकल करने में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस या सबसे बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट रहेगा कि अर्ली डिटेक्शन। जितना जल्दी आप यहाँ पे इसको डिटेक्ट कर पाएंगे उतना जल्दी बेहतर रहेगा उस इंसान को बचाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे बोला जा रहा है दोस्तों अर्ली डिटेक्शन ज़रूरी है लंग कैंसर को ठीक करने के लिए। हमारे पास में लंग कैंसर का बर्डन तो बहुत बड़ा है, मैंने आपको बताया 2022 में 75,000 डेथ हुई, ऐसे यहाँ पर बड़े बड़े अब नंबर हैं। तो हमारे पास में बर्डन तो भारत के ऊपर बहुत है, लेकिन हमारे पास में प्रॉपर तरीके से स्क्रीनिंग प्रोग्राम नहीं है जहाँ पे हम इन बीमारी का पता लगा सकें। अर्ली डिटेक्शन के इक्विपमेंट्स हमारे पास में नहीं है, वो एक कमी है। और अगर नई नई दवाइयाँ आ रही हैं जहाँ पे एक इंसान की उम्र को थोड़ा बढ़ा सकती हैं, तो वो दवाइयाँ बहुत महंगी हैं, है ना। वो दवाइयाँ बहुत ज़्यादा महंगी हैं, लाखों लाखों रुपए के दोस्तों एक दवाई का स्ट्रिप आता है, पत्ता केवल। तो ये प्रॉब्लम है। इस वजह से अगर तुरंत डिटेक्ट कर लोगे, सस्ती मेडिसिन भी खा लोगे तो ठीक हो जाओगे। तो early detection is the key, ठीक है, जहाँ पे हम लंग कैंसर को क्योर कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन यह है कि कैसे डायग्नोस किया जाएगा, लंग कैंसर का पता कैसे चलता है। उसके लिए कई सारे मेथड्स आ चुके हैं करंट समय पर मार्केट में। या तो चेस्ट एक्सरे होता है या सीटी स्कैन होता है, आपने सुना होगा, तो इससे यहाँ पे पता चलता है। लेकिन पिछले कुछ समय पर दोस्तों यहाँ पे अगर आप देख पाएंगे तो सीटी स्कैन जैसी जो चीज़ें हैं ना, इसमें से रेडिएशन बहुत निकलता है, तो वो रेडिएशन इंसान के लिए और हार्मफुल है। मतलब आप बीमार हो, आप चेक कर, करवाने जा रहे हो और रेडिएशन के उसमें आ जा रहे हो रडार में, तो और ज़्यादा खतरनाक रहेगा, रहेगा आपके बॉडी में। तो इसी में दोस्तों सुधार करने के लिए कुछ समय पहले एक नई टेक्नोलॉजी आती है जिसका नाम है LDCT। ध्यान रखिए इसका फुल फॉर्म है low dose computed tomography. Question आपसे बन सकता है कि बताइए LDCT किस चीज़ के लिए यूज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो LDCT दोस्तों यहाँ पर एक गेम चेंजर कॉन्सेप्ट बताया गया। ये क्या करता है, ये यहाँ पर आपको स्कैन कर लेगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे स्कैन करने के साथ साथ रेडिएशन देगा तो, लेकिन जो आपका सीटी स्कैन वाला कॉन्सेप्ट है, सीटी स्कैन से 5 गुना कम, ध्यान रखना सीटी स्कैन से 5 गुना कम रेडिएशन रहेगा इसमें, तो रेडिएशन बहुत कम है।
फिर उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है कि यही वो कॉन्सेप्ट है, यही वो मेथड है जिसका सबसे ज़्यादा रिकमेंडेशन यूज़ हो रहा है यूएस में, यूरोप में, जहाँ पे लंग कैंसर की स्क्रीनिंग की जा रही है। तो जो एलडीसीटी का यूज़ है दोस्तों, क्योंकि इसमें रेडिएशन बहुत कम होता है तो टेस्ट को आप दो तीन बार भी कर सकते हैं आराम से, साल में यहाँ पर आ, मतलब आराम से कर पाएंगे। नहीं तो फिर जो सीटी स्कैन है उसको बार बार नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें से रेडिएशन रिलीज़ होता है, तो बार बार करना आपके लिए हार्मफुल बन सकता है। तो राइटर वही एक्सप्लेन करते हैं कि जो एलडीसीटी है इसमें लोअर रेडिएशन है, सेंसिटिवी सेंसिटिविटी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, तो आपको आराम से पता चल जाएगा कि आपको लंग कैंसर है या नहीं। और स्पेशली सिम्टम्स यानी कि लक्षण बन रहे हैं उससे पहले आपको पता चल जाएगा, तो पॉसिबिलिटी है बढ़िया ट्रीटमेंट और थेरेपी से आप तुरंत ठीक हो जाएंगे। ये काम करने की ज़रूरत है, लेकिन हमारे पास में टेक्नोलॉजीज़ हैं ही नहीं, और लंग कैंसर सीरियस प्रॉब्लम है जिस पे फोकस करने की ज़रूरत है। तो जो रिसर्च करना ज़रूरी है दोस्तों इसके ऊपर में, ताकि हम नई दवाइयों की बजाय बेटर टेक्नोलॉजी पे फोकस करो, जिससे तुरंत पता लगाया जा सके और एक इंसान को यहाँ पर बचाया जा सके। ये यहाँ पर राइटर ने इस आर्टिकल में एक्सप्लेन किया है। आई होप आपको मज़ा आया होगा। बहुत स्मूथली मैंने हर एक पॉइंट अच्छे से समझा दिया है। क्लियर हो गया या नहीं हो गया बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में। आगे आते हैं और फटाफट मेंस का क्वेश्चन कवर करते हैं कि आज का एक क्वेश्चन दे रहा हूँ इसी आर्टिकल के ऊपर। क्वेश्चन यह है, despite having considerable burden of lung cancer, यानी हमारे पास में फेफड़ों के कैंसर का बहुत बड़ा बोझ है, लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया के पास में प्रॉपर सिस्टमेटिक स्क्रीनिंग प्रोग्राम नहीं है। इस पर आप क्या विचार करते हैं ये आपने बताना है। ठीक है, हिंदी में रीड कर देता हूँ। तो फेफड़ों का कैंसर काफ़ी बोझ होने के बावजूद भारत में अभी तक कोई व्यवस्थित स्क्रीनिंग कार्यक्रम नहीं है। इसके ऊपर उत्तर लिखना है। पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन है, ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना है। सबमिट कहाँ पे करना है पहले ही बता चुका हूँ, जब पहला वाला मेंस क्वेश्चन दिया है कि टेलीग्राम पर जाएँ, Deepak Yadav education mains group लिख देना, मेरा चैनल मिलेगा, वहाँ पे जाके आप इस पर्टिकुलर आंसर को सबमिट कर पाएंगे। अगले आर्टिकल पर आते हैं। तो दोस्तों एक आर्टिकल तो हमारा रह ही जा रहा था, फटाफट इसको भी कवर कर लेते हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपको UPSC के चेयरमैन के बारे में पढ़ाया था, है ना, चेयरपर्सन के बारे में। तो हुआ क्या, अभी कुछ दिनों पहले खबर ये आ रही थी, वैसे पिछले साल की बात है, पिछले साल UPSC के एक नए नए चेयरपर्सन को अपॉइंट किया गया था, और वो जो नए चेयरपर्सन है उनका काम, उनका नाम क्या है, मनोज सोनी। तो मिस्टर सोनी साहब ने यहाँ पर लास्ट ईयर अपॉइंटमेंट लिया, एक साल हो गया था, वैसे छः साल तक सर्व कर सकता हूँ, तो एक साल कंप्लीट हुआ इनका, और इन्होंने यहाँ पर इस साल रिज़ाइन कर दिया। और रिज़ाइन करने के पीछे कुछ पर्सनल रीजंस बोले कि देखिए कुछ पर्सनल रीजंस है, इस, इस चक्कर में मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ। वैसे इनका टेन्योर समाप्त होता दो हज़ार उनतीस में, ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन में, तो पाँच साल और सर्व कर सकते थे, बट पहले रिज़ाइन हो गए, रिज़ाइन कर दिया गया। तो ऑब्वियस सी बात है, जब रिज़ाइन कर दिया तो UPSC चेयरपर्सन की सीट खाली है, किसी को तो चेयरपर्सन बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर नए चेयरपर्सन आ चुके हैं, नाम है प्रीति सुदान। तो प्रीति सुदान को अपॉइंट किया गया है as a chairperson of UPSC, दोस्तों ध्यान रखिएगा। क्लियर हो गया। जब मिसेस सुदान की हम लोग बात कर रहे हैं तो ये खुद करंट समय पर UPSC के मेंबर हैं, और थर्सडे यानी कि आज से दोस्तों ये चार्ज ले लेंगे और चेयरपर्सन बन जाएंगी, चेयरपर्सन के तौर पर सर्व करेंगे UPSC की। फिर उसके बाद में इनका जो पूरा का पूरा ये सर्व रहने वाला है, ये अगर आप कहेंगे कब तक सर्व कर सकती हैं? तो केवल 29 अप्रैल 2025 तक। तो अगले साल twenty ninth of April 2025 तक ये सर्व करेंगी। कहोगे वेट एक मिनट, मनोज सोनी जो साहब थे उनका छः साल का, क्योंकि UPSC के चेयरपर्सन का जो टेन्योर होता है वो छः साल का होता है, तो इनको केवल एक साल, नेक्स्ट ईयर रिटायर हो जाएंगी। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि अगले साल यहाँ पर अप्रैल में ये पैंसठ साल की हो जाएंगी। कहोगे अच्छा अब समझ में आया, क्योंकि UPSC की एक और रिक्वायरमेंट है कि आप छः साल तक सर्व कर सकते हैं, लेकिन दूसरी चीज़ आपकी उम्र अगर पैंसठ साल होगी तो पैंसठ साल मैक्सिमम एज है, यहाँ तक सर्व कर सकते हैं, पैंसठ साल के ऊपर सर्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो इन दोनों में से जो भी चीज़ पहले पूरी हो जाए, तो इनके टेन्योर से उम्र पहले पूरी हो रही है, तो उस बेसिस पे यहाँ पर ये अप्रैल नेक्स्ट ईयर तक सर्व करेंगी और 29 अप्रैल 2025 तक जो है इनका टेन्योर रहने वाला है। क्लियर हो गया। फिर बाद में हमें एक और नया चेयरपर्सन मिलेगा UPSC का। तो मिसेस सुदान कह सकते हैं, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर सकते हैं आप लोग। UPSC में अभी तक ये दूसरी महिला है जो चेयरपर्सन बनी है। इससे पहले 1992 से लेकर 1996 तक आर एम बैथ्यू ने सर्व किया था एज अ चेयरपर्सन। तो उसके बाद यहाँ पर मिसेस सुदान ये सेकंड वुमेन है to head the UPSC particular group, Union Public Service Commission. चलिए आई होप क्लैरिटी मिल चुकी है। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। तो दोस्तों ये था आज का हमारा डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत कुछ जानने को मिला होगा। चलिए आते हैं वर्ड ऑफ द डे पर। वर्ड ऑफ द डे में आज का वर्ड है डेब्रिस। कई बार आपने मेरे मुंह से सुना होगा डेब्रिस वर्ड। हम कई बार स्पेस डेब्रिस के बारे में बात करते हैं। तो डेब्रिस का मतलब क्या होता है? कचरा या कोई पर्टिकुलर चीज़ है टूट गई है, उसके जो रिमेन्स हैं, ब्रोकन अप चीज़ें हैं, वो बची हुई हैं, वो सब यहाँ पर हमारा डेब्रिस कहलाता है। कई बार रॉक टूट गया है, सैटेलाइट टूट गई है, कचरा बन गया है, वो डेब्रिस है। इसके सिनोनियम जंक, डस्ट, ये सब चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये बताइए, अब डेब्रिस का यूज़ करके, एक वर्ड का यूज़ करके एक सेंटेंस बनाना है। डेली बेसिस पे आपको ये सेंटेंस दिया जाता है। फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में सेंटेंस बनाओ, बहुत ज़रूरी है आपको ये सेंटेंस बनाना। आपके वोकैब इंप्रूव होगा, कॉम्प्रहेंशन में हेल्प मिलेगी। आप कॉम्प्रहेंशन आपका सी सेट का पोर्शन है, कई लोग सी सेट में रह जाते हैं, तो कॉम्प्रहेंशन एक ऐसी चीज़ है जिसकी मैथ्स बहुत वीक है, तो वो कॉम्प्रहेंशन को अगर हैंडल कर लेता है अच्छे से तो दोस्तों वहीं पे वो क्लियर हो जाएगा सी सेट उसका, क्योंकि थर्टी थ्री परसेंट गेन करना है। तो उसके लिए वर्ड्स का यूज़ करिए, बहुत हेल्प मिलेगी। प्लस मेंस क्वेश्चन में तो आपको हेल्प मिलेगी मिलेगी। चलिए बाकी आते हैं UPSC के प्रैक्टिस क्वेश्चन पे। आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि बताइए गोदावरी नदी का जो बेसिन है वो कौन कौन से राज्यों में फैला हुआ है। तो इसका सही उत्तर है option number A. Option number A यानी कि महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड उड़ीसा, इन पर्टिकुलर राज्यों में गोदावरी नदी का बेसिन फैला हुआ है। अब जो गोदावरी नदी है दोस्तों, इंडिया की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नदियों में गिनी जाती है। कभी कभी यहाँ पर इसको हम सदर्न गंगा के नाम से भी जान लेते हैं। ओरिजिनेट कहाँ से होती है? सेंट्रल इंडिया में, वेस्टर्न घाट्स में यहाँ पर ओरिजिनेट होती है, महाराष्ट्र के अंदर त्र्यंबकेश्वर के पास से, और फिर वहीं से बहती हुई महाराष्ट्र से होकर सीधा तेलंगाना में एंटर करती है, देन आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़, उड़ीसा तक यहाँ पर फैली हुई है वैसे, फिर जाकर यहाँ पर आगे बे ऑफ बंगाल के अंदर में ये नदी खाली हो जाती है, वहाँ पर गिर जाती है। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज का सेशन, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। हाँ, आपका जो इंडियन एक्सप्रेस का वीडियो का थोड़ा सा वेट था वो ओवर है। कल से यहाँ पर आपका जो मॉर्निंग का News Analysis है वो भी अपलोड हो जाएगा। तो कल से यहाँ पे अपने सेशंस कंटिन्यूसली दोनों चलेंगे। आर्टिकल वैसे आपका कोई छूट नहीं रहा है, मैक्सिमम चीज़ें हमारी जो न्यूज़पेपर्स हैं वो मैं आपको कवर करवाई देता हूँ विद प्रॉपर नोट्स। ठीक है, बाय बाय।